आज मैं आपसे एक घंटे का अंदर अंदर बची खुची ऊन से बनने वाला एक सुंदर सा बेबी बूट का डिजाइन लेकर आई हूँ। ये बेबी बूट मैं छः मंथ से एक डेढ़ साल का बेबी के लिए बना रही हूँ। इसमें फोर पलाई का धागा पतला वाला और नाइन नंबर का सिलाई का यूज कर रही हूँ। आप चाहे तो थ्री पलाई का धागा और टेन नंबर का सिलाई से भी बना सकते हैं, पर ये थ्री मंथ से एक साल का बेबी के लिए बनकर आता है, थोड़ा छोटा साइज में। देखिए फोर्टी एट फंदे डालने के बाद इसकी सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर और फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई, इस तरीके से सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए बनानी है। बहुत ही इजी है और इजी तरीके से बनकर आता है। जो बिगिनर है, बिनाई सीख रहे हैं, वो भी आसानी से बना सकते हैं। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। सीधी साइड से इस तरीके से बिनने के बाद अब देखिए इसका रंग साइड मतलब उल्टी साइड से इसका ऊपर बिनने है। फर्स्ट फंदा बिने बिना धागा अपनी ओर, फिर इस साइड से भी सारी फंदे उल्टी बिनाई बिन लेना है। अब देखिए इसी तरीके से दोनों साइड से उल्टी बिनाई बीनते हुए इसका ऊपर आपको बनानी है। देखिए इस तरीके से धारी वाला डिजाइन आता है। दोनों साइड से इसी तरीके से उल्टी बिनाई बीनते हुए मैं इतनी बीन चुकी हूँ। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सीधी साइड से इसका ऊपर सात डिजाइन बन चुका है। अब पलटनी है इसका बैक साइड में। बैक साइड से इसका ऊपर सात डिजाइन सीधी साइड से बीनने के बाद धागा चेंज करके आपको बीनना है। इस तरीके से धागा लगानी है और यहाँ से आपको फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई बीन लेना है। अब देखिए मैं सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। बैक साइड से इस तरीके से धागा चेंज करके उल्टी बीनने के बाद अब इसका सीधी साइड से सीधी साइड से इसका ऊपर टोटल फंदे को आपको तीन भाग में लगानी है। इधर अड़तालीस फंदे हैं, ग्यारह छब्बीस फिर ग्यारह, इस तरीके से टोटल फंदे को तीन भाग में लगानी है। अब देखिए शुरू में हम ग्यारह फंदे बीन लेंगे। फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह, इस तरीके से ग्यारह फंदे बीनने के बाद धागा अपनी ओर इस तरीके से लेना है। फिर जाली डालते हुए एक फंदे सीधी, मतलब एक फंदे इधर हम बढ़ा रहे हैं। देखिए एक फंदे बीनने के बाद दो फंदे सीधी, फिर दो फंदा उल्टा, धागे पीछे दो फंदा सीधा, धागा अपनी ओर दो फंदा उल्टा, इस तरीके से आपको छब्बीस फंदे में बीन लेना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए छब्बीस फंदे में इसी तरीके से दो सीधी दो उल्टी बिनते हुए बनाती हूँ। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा, इसी बात को रिपीट करते हुए। अब देखिए इसका ऊपर छब्बीस फंदे इस तरीके से दो सीधी दो उल्टी बिनते हुए बनानी है। दो चार छः आठ दस प्लस एक करके ग्यारह फंदे हैं। जिस तरीके से इधर ग्यारह फंदे हैं उसी तरीके से इधर भी है। अब देखिए ग्यारह फंदे बिनने के बाद इधर एक जाली डाले थे, इसी तरीके से ग्यारह फंदे का आगे इधर भी हम एक जाली डालेंगे। धागा अपने ओर लेना है, एक बार इस तरीके से सिलाई में लपेट लेना है और इधर का फंदे फिर आपको उल्टे बिना बिनने हैं। एक दो तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। इस तरीके से आपको बना लेना है। सीधी साइड से इस तरीके से बिनने के बाद इसका बैक साइड से ये धागा मैं कट लगा रही हूँ, सिर्फ हम व्हाइट कलर का धागे से बिनेंगे। अब देखिए यहाँ से ग्यारह फंदे बिनने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। अब देखिए इस तरीके से ग्यारह फंदे बिनने के बाद ये जाली वाला भी बीन लेना है, उल्टी बिनाई। इस तरीके से बारह फंदे बीनेंगे उल्टी बिनाई। यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है बीच का छब्बीस फंदे का। छब्बीस फंदे में दो फंदा उल्टा, फिर दो फंदा सीधा, धागा अपने और दो फंदा उल्टा। इसी तरीके से जिन फंदा जिस तरह का है उसी तरीके से बिनेंगे, सीधी फंदे सीधी बिनते हुए, धागा अपने और उल्टी फंदे उल्टी बिनते हुए। अब देखिए इसी तरीके से बैक साइड बिनेंगे। देखिए इस तरह हम जाली डाल रहे थे वो वाला फंदा है, इसको आपको उल्टी बिन लेना है और बाकी का ग्यारह फंदे भी उल्टा बिना है। इस तरीके से आपको बना लेना है। बहुत ही इजी है और इजी तरीके से बनकर आता है। आप भी ज़रूर ट्राई करिए दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट मेरा Dipa knitting चैनल में काफ़ी सारा है, एक बार ज़रूर विजिट करिएगा। अभी तक नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। अब देखिए इस तरीके से बिनने के बाद इसका दूसरी साइड से बिनेंगे, सीधी साइड है ये। ग्यारह फंदे बिनने के बाद हम एक फंदे बढ़ाए थे, फिर बीच में छब्बीस फंदे का डिजाइन, फिर एक फंदे बढ़ाएंगे, फिर ग्यारह फंदे बिनेंगे। इस तरीके से इसका पैटर्न है। अब देखिए मैं इसका ऊपर बिन कर दिखाती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये जाली वाला भी उल्टी बिन लेना है। इस तरीके से बारह फंदे उल्टी का बनाएंगे। मतलब इधर हम ग्यारह फंदे में एक फंदे बढ़ा रहे हैं ये वाला। अब देखिए मैं गिन कर दिखाती हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः दूने बारह फंदे इधर हो चुका है। अब फिर देखिए धागा अपनी ओर रखना है और जाली बनाते हुए फिर एक फंदे बढ़ा देना है इस तरीके से। और फिर इधर से पैटर्न शुरू होता है, दो फंदे सीधी, फिर धागा अपनी ओर, दो फंदा उल्टा, धागे पीछे दो फंदा सीधा। इस तरीके से फिर आपको छब्बीस फंदे में इसी तरीके से डिजाइन डालनी है। दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा बीनते हुए मैं इसी तरीके से छब्बीस फंदे में बीनती हूँ। मतलब हम इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए छब्बीस फंदे तक बीनेंगे। यहाँ तक देखिए जाली वाला फंदे तक हम बीन लेंगे, दो फंदा उल्टा, धागे पीछे दो फंदा सीधा। इसी तरीके से आपको बीन लेना है। यहाँ तक जाली वाला फंदे तक बीनने के बाद धागा अपनी ओर लेना है, एक बार लपेट लेना है इस तरीके से सलाई में। और ये जाली वाला फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। बैक साइड से इस तरीके से बिनने के बाद सीधी साइड से ये ग्यारह फंदे का जो डिजाइन है इसमें हम एक एक फंदे बढ़ाकर बिनेंगे इसी तरीके से जाली डालते हुए, और बीच में आपको छब्बीस फंदे में इसी तरीके से दो फंदा सीधा दो फंदा उल्टा बिनते हुए बनानी है। बैक साइड से फिर जिन फंदा जिस तरह का है उसी तरीके से बिन लेना है। अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए इतनी बना लेना है। अब देखिए ये मैं कितनी बना रही हूँ, जाली वाला फंदे गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः जाली मैं डाल रही हूँ। अब देखिए इधर का डिजाइन भी एक दो तीन चार पाँच छः इस तरीके से आपको बनानी है। इतनी होने के बाद देखिए इसका ऊपर का फंदे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दूनी सोलह प्लस एक सत्रह फंदे हैं इधर। इधर का फंदे भी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दूनी सोलह प्लस एक फंदे हैं सत्रह। इस तरीके से इतनी बिनने के बाद इसका ऊपर थोड़ी अलग से आपको बिनाई बिनना है। अब देखिए आपको फर्स्ट फंदा उतार लेना है और बाकी का फंदे फिर धागा अपनी ओर लेना है और सारी फंदे आपको उल्टी बिनाई बिन लेना है। इधर हमारा सत्रह फंदे हैं, इसमें हम इसी तरीके से उल्टी बिनाई बिनते हुए बनाएंगे। अब देखिए ये जाली वाला फंदा भी इसी तरीके से उल्टी बनाइएगा। अब देखिए इतनी बिनने के बाद धागे पीछे लेकर जाना है, यहाँ से आपको घटाई करते हुए बिनना है। अब देखिए घटाई किस तरीके से करेंगे, ये दो फंदे दो का एक, फिर देखिए धागा अपनी ओर दो फंदे दो का एक, धागे पीछे दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से इसका ऊपर घटाई करनी है। बीच का छब्बीस फंदे में हम घटाई कर रहे हैं, दो फंदे दो का एक, दो फंदे दो का एक बीनते हुए इस तरीके से इतनी बीनने के बाद देखिए इसका ऊपर का फंदे में गिनकर दिखाती हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, छः दूना बारह प्लस एक फंदे तेरह फंदे हैं। यहाँ से यहाँ तक हम छब्बीस फंदे से तेरह फंदे बना रहे हैं। धागा अपनी ओर यहाँ से फिर सत्रह फंदे में उल्टे बिनाई बीनना है। ये हम ग्यारह फंदे से सत्रह फंदे बना रहे हैं उल्टी वाला डिजाइन का, और बीच का छब्बीस वाला फंदे में फंदे घटाकर हम छब्बीस से तेरह फंदे बना रहे हैं। अब देखिए इसका बैक साइड से इसका ऊपर फिर बिनेंगे, फर्स्ट फंदा बिना बिना सत्रह फंदे आपको उल्टे बिना बीन लेना है। तो देखिए इस तरीके से बनाइएगा सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। इतनी बीनने के बाद यहाँ से ये तेरह फंदे आपको कुरुस में चढ़ा देना है। इस तरीके से कुरुस लेना है और सारी फंदे कुरुस का ऊपर चढ़ा देना है।
आप चाहे तो सुई से सिलकर भी बना सकते हैं। मतलब ये बीच का डिजाइन का है। शुरू में 26 फंदे में हम डिजाइन बनाए थे। 26 फंदे से 13 फंदे बनाने के बाद इस तरीके से क्रूस में धागा लगाकर ये 13 फंदे को बंद कर लेना है। देखिए 13 फंदे से एक फंदे आ रहा है, ये एक फंदे आपको नीडल में चढ़ा देना है, टाइट कर लेना है फंदे। अब देखिए इस तरीके से बिनने से बीच में होल आता है। देखिए इस तरीके से ये टाइट करके बिनना है। टाइट करने से भी इधर साइड होल आता है। ये होल से हम डोरी लगाएंगे ताकि बच्चे का पैर से ना गिरे, इसलिए इधर मैं होल बनाकर बीन रही हूँ। अब देखिए यहाँ से फिर आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बीन लेना है। सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनने के बाद अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। पलटनी है दूसरी साइड, फर्स्ट फंदा बिना बिना ये इसकी सीधी साइड है। सीधी साइड से फिर आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बीन लेना है। अब देखिए इसी तरीके से ये बीस सेंटर का भी आपको उल्टी बिनाई बीन लेना है। इधर होल आता है, इसी होल से हम डोरी लगाएंगे बाद में। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे उल्टे बिनाई बीनते हुए सीधी साइड पूरा कर चुकी हूँ। अब देखिए इसका बैक साइड से इसका ऊपर धागा लगा देना है। अब देखिए धागा लगाने के बाद फिर ये धागा इस तरीके से टाइट करके सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनेंगे। सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए ये सिलाई आपको पूरी करनी है। ये इसका बैक साइड है। बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनने के बाद सीधी साइड से फिर इसका ऊपर बॉर्डर डिजाइन डालेंगे। इस तरीके से बैक साइड बीनने के बाद सीधी साइड से मैं आपको दिखा रही हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिना धागे पीछे एक फंदा सीधा, इस तरीके से आपको बनानी है। एक उल्टा एक सीधा बीनते हुए। अब देखिए इसी तरीके से मैं एक सीधी एक उल्टी बीनते हुए आ रही हूँ। एक सीधा धागा अपनी ओर एक उल्टा धागे पीछे एक सीधा, इस तरीके से आपको बीनना है। ये बॉर्डर है इसका। बैक साइड से बीनेंगे फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना उतार लेना है, धागे पीछे सीधी फंदे आपको सीधी बीन लेना है, धागा अपनी ओर उल्टी फंदे उल्टी, धागे पीछे सीधी सीधी, धागा अपनी ओर उल्टा उल्टा, इसी तरीके से आपको बीनना है। एक सीधा एक उल्टा बीनते हुए ये इसका बॉर्डर है, दोनों साइड से इसी तरीके से बीनते हुए मैं इतनी बना चुकी हूँ। इसका डिजाइन भी मैं गिन कर दिखाती हूँ कि ये मैं कितनी बना रही हूँ। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात डिजाइन बनाने के बाद इसका ऊपर फिर बैक साइड से फंदे बंद करनी है। आप चाहे तो इसी धागे से भी फंदे बंद कर सकते हैं, पर इसका ऊपर मैं व्हाइट कलर का धागे से फंदे बंद कर रही हूँ। एक फंदे बीनना है, फिर पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है, फिर एक फंदे बीनना है, थोड़ी टाइट कर लेना है और फिर एक फंदे बीनना है, फिर पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। इसी तरीके से इसका ऊपर का फंदे बंद करनी है, एक फंदे बीनने हैं, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है, फिर एक फंदे बीनना है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। इस तरीके से इसका ऊपर का फंदे बंद करनी है। थोड़ा खींचना है और ये धागा कट लगा देना है। कट लगाने के बाद इधर साइड हम लक लगाएंगे इस तरीके से। अब देखिए ये आपको इसको बीचों बीच देखिए तीन डिजाइन एक साइड में, तीन डिजाइन एक साइड में बनाते हुए बीच सेंटर से आपको इसको फोल्ड कर लेना है। तो देखिए तीन डिजाइन इधर है और तीन डिजाइन इधर, और इस तरीके से बीच सेंटर से आपको फोल्ड कर लेना है। अब देखिए इधर का भाग आपको सिल लेना है, फिर इधर का भाग भी आपको सिल लेना है। इधर ये गांठ वाला इस तरीके से लेना है और दोनों साइड का एक एक चेन लेते हुए इसका ऊपर सिलाई करेंगे। तो देखिए ये धागा इधर साइड लक लगाएंगे बाद में। अब देखिए दोनों साइड का एक एक चेन लेते हुए सिलाई करेंगे। अब देखिए मैं इसी तरीके से सिलाई करते हुए इसका लास्ट में आ चुकी हूँ। देखिए यहाँ तक हम चेन वाला हिस्सा लेकर सिलने के बाद यहाँ से आपको जो हम फंदे डाल रहे थे उसका गांठ वाला इस तरीके से फंदे लेकर सिलाई करनी है। देखिए इस तरीके से इसका गांठ लेना है, दूसरी साइड का गांठ लेना है और फिर सिल देना है। इसी तरीके से इसका ऊपर सिलाई करते हुए इसका जोड़ाई करनी है। अब देखिए मैं सिलाई करते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। इधर साइड आपको एक दो बार नट लगा देना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। डोरी डालने के लिए इस तरीके से होल बना रही हूँ। आप चाहे तो इसमें क्रोशे से फ्लावर बनाकर और बटन लगाकर भी सजा सकते हैं। अब देखिए इतनी बिनने के बाद ये जो धागा है इसको आपको लॉक लगानी है। इधर साइड देख रहे हैं ये चेन वाला है, इसमें आपको लॉक लगानी है। तो देखिए इस तरीके से, और इसको आपको बैक साइड में लॉक लगानी है। इस तरीके से जितनी भी आपका पास वेस्टेज धागा है इसी तरीके से कुरुसे से लग कराइएगा। अब देखिए ये मैं धागा लग कर चुकी हूँ। तो देखिए ये धागा मैं कट लगा रही हूँ और ये इस तरीके से बनकर आ चुका है। देखिए बहुत ही सुंदर ये बनकर आ रहा है। अब इसका ऊपर डोरी किस तरीके से लगाएंगे ये मैं दिखाने जा रही हूँ। इस तरीके से गोल बनानी है, गोल का पीछे धागा लेकर जाना है और कुर्सी से खेदना है और इसका ऊपर हम नाइन्टी टू चेन डालेंगे। डोरी आप कोई भी तरीके से बना सकते हैं। नाइन्टी टू चेन डालने के बाद इस तरीके से खींचना है। अब देखिए इधर होल है, इसी होल से आपको धागा लगानी है। सीधी का फंदे ऊपर बनाते हुए आपको क्रूस लगानी है। ये बेबी का पैर से ना गिरे इसलिए इसका ऊपर डोरी डालनी है। अब देखिए मैं सीधी फंदे ऊपर बनाते हुए यहाँ तक आ रही हूँ। यहाँ से हमारा फिर सिलाई का भाग शुरू होता है। अब देखिए ये धागा लगा देना है और खींचना है। तो इस तरीके से इसका ऊपर डोरी लगाएंगे। अब देखिए इधर साइड का डोरी इस तरीके से लगाने के बाद इसी तरीके से दूसरा साइड का भी लगानी है। ये सीधी वाला फंदा ऊपर की ओर बनाते हुए फिर क्रूस लगा देना है। अब देखिए इसी तरीके से सीधी फंदे का देखिए डिजाइन का नीचे से क्रूस डालते हुए सिलाई तक लेकर आना है और फिर इधर भी इसी तरीके से डोरी लगा देना है।
ये जुराब दायां और बाएं पैर के लिए एक ही तरीके से आपको बनानी है और ये बनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। ये सिर्फ एक घंटे का अंदर अंदर ओस्टे धागे से बनने वाला बेबी जुराब का डिजाइन आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट मेरा Dipa knitting चैनल में काफ़ी सारा है, एक बार जरूर विजिट करिएगा। धन्यवाद।